श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद रखता हूं कि आप सब मज़े में होंगे। दोस्तों, मैं हूं चिराग दारूवाला और आज हम बात करेंगे कि आज का दिन, सोमवार का दिन यानी कि 27 नवंबर 2023 का दिन आप सभी के लिए कैसा रहेगा। शुरुआत करेंगे मेष राशि से। गणेश जी कहते हैं कि मेष राशि वालों, व्यवसायिक मामलों में निर्णय लेते समय आपको स्पष्ट सोच से काम लेना होगा। आप कई मुद्दों को आसानी से और तेजी से सफलतापूर्वक हल भी कर सकते हैं। आप बोझिल भी महसूस कर सकते हैं। शीर्ष पर पहुंचने के लिए हर संभव प्रयास करें। बाहर का खाना खाने से बचना होगा। ऑफिस में अपने विरोधियों की साजिशों से थोड़ा सा सावधान रहें। भाग्यशाली अंक रहेगा नौ। वृषभ राशि, गणेश जी कहते हैं कि आर्थिक मामलों में भाग्य आपका अच्छा साथ देगा। स्थापित व्यवसाय का विस्तार होगा। त्रिपक्षीय साझेदारी बनाने की स्थिति भी बनेगी, लेकिन व्यक्तिगत संबंधों के मामले में त्रिपक्षीय रिश्ते अनुकूल साबित नहीं होंगे। आपको संशोधन जुटाकर अपनी आर्थिक स्थिति मजबूत करनी होगी, तभी आप अपना रुतबा बरकरार रख पाएंगे। दोस्तों, यह समझ लीजिए कि आज के दिन अगर आप कोई प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहते हैं, खुद का घर खरीदना चाहते हैं, तो उसके लिए भी दिन बहुत बेहतरीन है। मिथुन राशि, गणेश जी कहते हैं कि आपने दूसरों से जो अपेक्षाएं रखी है उसके कारण शायद आपको निराशा देखने को मिल सकती है। जरूरत पड़ने पर आपको परिवार के सदस्यों और दोस्तों से मदद नहीं मिलेगी, इसलिए उम्मीद ना रखें। इस वजह से आपको निराशा हो सकती है। वृश्चिक राशि का व्यक्ति मुश्किल समय में आपकी मदद करेगा। अपने आसपास के लोगों से बहस में ना उतरे, विवाद हो सकता है। दूसरों की मदद से दिल को आपके शांति मिलेगी, रिश्तों में सुधार भी देखने को मिलेगा। कर्क राशि, गणेश जी कहते हैं कि युवाओं की तरह आप ऊर्जावान महसूस करेंगे। आप कार्यस्थल पर युवाओं को प्रोत्साहित करने में भी सफल रहेंगे। आपकी बेटी अपने करियर के संबंध में स्वतंत्र निर्णय ले सकती है। सावधान रहे कि आपके आसपास के चालाक मित्र आपकी उदारता का फायदा उठाना चाह सकते हैं। ईमानदारी से बनाए गए रिश्ते लंबे समय तक आपका साथ निभाएंगे। आज कुछ लोगों की किस्मत अलग तरीके से समझे चमकेगी। आपका पैसा भी आपको मिल सकता है। सिंह राशि, गणेश जी कहते हैं कि सिंह राशि वालों, आप व्यवसाय में सफल होंगे और भाग्य की आपके ऊपर कृपा रहेगी। आप यह समझ लीजिए कि अगर आप नया व्यापार शुरू करने का विचार कर रहे हैं तो आज का दिन बहुत बेहतरीन है। आज का दिन आप काफ़ी व्यस्त रहेंगे, काफ़ी मेहनत के बाद आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। पार्टनर के साथ शाम का खास प्रोग्राम आपका सफल रहेगा, आपका मान सम्मान बढ़ेगा और अचानक की गई यात्रा से भी आपको लाभ मिल सकता है। कन्या राशि, गणेश जी कहते हैं कि कन्या राशि वालों, आपके वातावरण में तेजी से बदलाव हो सकते हैं, नए अवसर सामने आएंगे। आप सफलता पाने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। विचारों को खुलकर व्यक्त करने का समय आ चुका है। आपको अपने प्रियजनों के बीच पुरानी कड़वी यादों पर चर्चा करनी चाहिए, इससे आपका मन हल्का होगा। लाभ के अवसर मिलेंगे। किसी प्रभावशाली व्यक्तित्व पर धन खर्च होगा। जीवन की दिशा एक नई मोड़ लेकर आएंगी। यात्रा होगी और संपत्ति के कागजात में आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी रहेगी। तुला राशि, गणेश जी कहते हैं कि तुला राशि वालों, अतीत का एक चरण समाप्त हो रहा है और एक नया चरण शुरू होगा। जैसे ही आप कोई व्यवसायिक प्रोजेक्ट पूरा करेंगे, आपका हल्का और तनाव मुक्त महसूस होंगे। नए दृष्टिकोण से आपकी रचनात्मक क्षमता बढ़ेगी। किसी खास व्यक्ति से परिचय होगा और बिजनेस में भी अच्छा मुनाफा होगा। वैवाहिक जीवन में जो मनमुटाव चल रहा था, जो झगड़े चल रहे थे, वो धीरे धीरे कटते नजर आ रहे हैं, धीरे धीरे दूर होंगे और वापिस से संबंध सुधरेंगे। वृश्चिक राशि, गणेश जी कहते हैं कि वृश्चिक राशि वालों, आप विभिन्न व्यक्तियों, व्यक्तित्वों के बीच अपनी अलग छाप छोड़ने में सफल होंगे। आप आज के दिन ऊर्जावान भी रहेंगे और व्यक्तिगत व्यवसायिक मामलों में साहस दिखाएंगे। समाधान ढूंढकर कोई भी चुनौतियों का आप सामना कर सकते हैं। अपने मूल्यों और सिद्धांतों का पालन करें। थोड़ी सी मेहनत से ही आपको अच्छा सम्मान देखने को मिलेगा। अच्छे व्यवहार से नए दोस्त बनेंगे और नए प्रोजेक्ट पर भी काम शुरू हो सकता है। धनु राशि, गणेश जी कहते हैं कि धनु राशि वालों, जीवन आपके सामने जो भी घटनाएं प्रस्तुत कर रहा है उसका आनंद लीजिए, तभी आप अतीत के अपराध बोध, नकारात्मक विचारों आदि को भूल पाएंगे। यदि नकारात्मक विचारों को दूर करने का प्रयास नहीं किया गया तो आप भावनात्मक रूप से दुखी होंगे। धनु राशि का कोई व्यक्ति आपके जीवन में खुशियां लेकर आएगा। आपको जो बच्चों की चिंता थी, बच्चों के करियर को लेकर चिंताएं थी, वो चिंताओं का भी समापन होगा। आज का दिन बेहतरीन रहेगा। मकर राशि, गणेश जी कहते हैं कि भ्रम के बदले बादल छट सकते हैं। आप अपने पुराने तरीकों में सुधार करेंगे और आपका दृष्टिकोण भी नया होगा। आप परिवर्तन के एक दिन महत्वपूर्ण बिंदु पर है। आप यह समझ लीजिए, बढ़ते खर्चों पर आपका जो नियंत्रण है वो बना रहेगा। अगर आप ज़्यादा मेहनत करेंगे और अपना व्यवहार सुधारेंगे तो आप फायदे में ही रहेंगे। किसी के साथ भी पैसों के लेन देन नहीं करनी है। मकर राशि वालों, सावधानी बरतिएगा। ग्यारहवीं राशि कुंभ राशि। गणेश जी कहते हैं कि कुंभ राशि वालों, अतीत और भविष्य की योजनाओं में डूबने की बजाय वर्तमान में रहें और हर पल का आनंद लें। अगर आप सतर्क नहीं रहे तो कोई सुनहरा मौका आपके हाथ से निकल सकता है। आप आंतरिक और बाह्य परिवर्तन की प्रक्रिया से गुजरेंगे। आप यह समझ लीजिए, अपनी पढ़ाई पर आपको ध्यान देना है। विद्यार्थियों को लापरवाही नहीं बरतनी है। संपत्ति से आपको लाभ मिलेगा। जो लीगल डिस्प्यूट चल रहे हैं, पुलिस केस चल रहे हैं, कोर्ट केस चल रहे हैं, उसमें भी राहत देखने को मिलेगी। मीन राशि। गणेश जी कहते हैं कि मीन राशि वालों, आप यह समझ लीजिए, संवाद स्थापित करने का यह समय आ गया है। व्यवसाय एवं रचनात्मक क्षेत्र से जुड़े लोगों से संपर्क स्थापित करें। आप व्यक्तिगत और व्यवसायिक मामलों को अनूठे तरीके से और रचनात्मक दृष्टिकोण से संभालेंगे। पूरी दिनचर्या और खान पान का कार्यक्रम व्यवस्थित ढंग से बनाएं। कोई भी प्रकार का निवेश करना चाहते हैं, शेयर बाजार में निवेश करना चाहते हैं, प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहते हैं, तो आज के दिन आप निवेश जरूर से करें। अच्छा मुनाफा देखने को मिलेगा। केमिकल सेक्टर, लिक्विड प्रोडक्ट्स का जो लोग व्यापार कर रहे हैं उनके लिए भी आज का दिन बेहतरीन रहेगा। तो दोस्तों, आज का दिन आप सभी के लिए गणेश जी से प्रार्थना है बेहतरीन निकले, अच्छा निकले, पॉजिटिव निकले। हम वापस से कल सुबह मिलते हैं। श्री गणेशाय नमः।